पुर्सोतमास के पावन पर पर श्री सद्गुरु डॉक्टर राजा सोमनात योगिश्वर की प्रेड़ना से श्रीमत भागवत कथा ग्यान महायग्य का योजन श्री सोमनात धाम मंदर में किया जा रहा है जहां व्यासपीट से पंडिल सुमित किश्चत्रवेदी भक्तों प भक्तों पर ज्यान की अमरित्वर्शा कर रहे हैं जसका अनंद लेने के लिए शहागंच एवुम आसपास के श्वेत्व के भक्त कथा इस्तल पर पहुंच रहे हैं अधिक मास पश्चता मास के हिसाब से हर तीन साल बाद भागवत कता होती है यह किस साल से चल रहा है यह भागवत साथी बार हो रही है श्री सोमना धाम में पित्र बोक्स के लिए और भाग देश के सुक्स सांती के लिए भागवत कराई जा रही है यह सद्गुरु राजा सोमना योगेश्वर की पिरना से फीर डाक्टर शंगना योगी जी के सान्यत में श्रीमत भागवत कता को आज चौथा दिन है श्र्षिज प्राप करा है कता शिर्मन कराने बड़ा आनंदा रहा है बहुत आनंदा रहा है कि लोग आ रहे हैं ऐसा लगता है कि हम विरंदावन में आ गई है 30 जुलाई से 30 जुलाई तक चलने वाली श्रीमत भगवत कथा ग्यान महायगे के चौथे दिन भगवान कृष्ण का जन्मुस्व बड़े ही हशुलास के साथ कथास्तल पर मनाया गया इस दौरान कथास्तल पर भगवान को माखन मिश्री का भोग लगाया गया साथी पूरे पंडाल को भवे रूप से सजाय गया भगवान के भजनों पर जूमते हुए नजर आये इस दौरान भगवान के प्रतिभक्ति देखने लाइक थी हमारे शागन शेतर में गुरू जी की मड़ी है वहां पर हमने खूप भागवत कथा का आनंद ले रहे हैं आज चोथा दिन है और आज श्री किश्री भगवान का जनम दिन है और हम लोग सब भक्तिगन दूर दूर से आ रहे हैं खूप कथा का आनंद ले रहे हैं देखिए आज इस हिंदुस्तान में भारत बर्ष में जिस प्रकार से सनातनी उगी एक लहर चल पड़ी है जिस लहर का एक धारण किये हुए प्रदान मंथरी नविं्दर मोधी थी हमारे माननिय मक्य मंथरी यादियत्तनाजी दरण दौजा को धारण किये हुए है दरंदोजा को पढ़ा रहे हैं उसी कड़ी में आज श्री सोमना दाम जो आगरा में इस्तित हैं यहाँ पर श्रीमत भागवत कथा के माध्यम से प्रत्य हिंदों को जागरत करने की यहाँ पर एक प्रता चालू की गई है प्रतात योगी के साथ बीजेपी के वरिस्ट नेता हेमत भुजवानी भी उपस्तित रहे हैं सी न्यूस के लिए अनिल कुमार सिंग के रिपोर्ट